हेलो फ्रेंड, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे ई Enmethod चैनल में। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे अपना we balance अपने we balance में ट्रांसफर कर सकते हैं, मतलब कि Vodafone का बैलेंस अपने Vodafone सिम में अदर सिम में ट्रांसफर कर सकते हैं। उसके साथ ही साथ Vodafone का बैलेंस अपने idea सिम में ट्रांसफर कर सकते हो, idea का बैलेंस अपने Vodafone में ट्रांसफर कर सकते हैं। इन the sense कहने का मतलब ये है कि अगर यदि आप vi SIM use कर रहे हैं तो उसका बैलेंस आप अपने कैसे we other SIM में ट्रांसफ़र करेंगे, वो ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूं। तो we to other SIM का मैं ट्रांजैक्शन यहाँ पर आपको दिखाऊंगा कैसे आपको ट्रांसफ़र करना है। यदि हमें कभी ज़रूरत पड़ जाती है कि जैसे मान लीजिए कि मेरे में Vodafone में बैलेंस पड़े हुए हैं और मैं चाहता हूँ कि मेरे पास जो दूसरी वाली सिम है उसमें मुझे बैलेंस की ज़रूरत पड़ गई या मैसेज का रिक्वायरमेंट हो गया तो वहाँ पर मुझे बैलेंस ज़रूरत पड़ती है, तो मैं वहाँ पर ट्रांसफ़र करने के लिए सोचता हूँ। ठीक है, तो कभी कभी इसलिए मैं Balance Transfer करने के लिए मुझे ट्रिक चाहिए होती है। तो पहले ये ट्रिक तो पहले यूज़ होती थी, जैसे कि पहले क्या होता, पहले सिस्टम इसमें ऐप में ऑप्शन दिया था कंपनी ने, लेकिन अभी ऐप में ऑप्शन हटा दिया है जब से मर्ज हुआ है तब से। मतलब जब पहले Vodafone था तो Vodafone में ऑप्शन दिया गया था, लेकिन अभी we app जब से आ गया है तब से उसके अंदर ऑप्शन को हटा दिया गया है। तो मैं यहाँ पे आपको कैसे क्या करना पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा और साथ ही साथ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और उसके पहले मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, यदि आपने अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो अभी तक आपने कुछ भी नहीं किया, क्योंकि टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के बाद आपको वहां पर सबसे पहले मिल जाता है और आपको वहां पर ज्वाइन होना बहुत ही मस्ट जरूरी है, क्योंकि आपको कभी-कभी हो सकता है कि आपको कोई अपडेट ना पसंद आए, लेकिन वहां पे आपको जो अपडेट मिलेगी वो हंड्रेड परसेंट वर्किंग रहती है। ठीक है, अब आपको क्या करना पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको समझ लेना है, तभी आपका यहाँ पे Vodafone का बैलेंस आपके बैंक अकाउंट में पहुंच जाएगा, इन the sense आपके अदर सिम में पहुंच जाएगा। यहाँ पे मेरा कहने का मतलब ये था कि vi SIM से vi SIM में Balance Transfer हो जाएगा। अब आपको क्या करना है पूरा इसको समझ लीजिए। तो फटाक से आप पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नहीं तो आप वीडियो की भावना में खो जाएंगे और उसके बाद फिर आप अपना ट्रिक देख के और यहाँ से आप चले जाएंगे और मेरे चैनल पे आपको दोबारा वीडियो अपडेट नहीं मिल पाएगा। तो अब आपको क्या करना है यहाँ पे हम आपको समझा देते हैं। यहाँ पे समझने से पहले कुछ वीडियो के टर्म एंड कंडीशन को भी समझ लेते हैं। यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन क्या है, यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन ये है कि आपको वीडियो को टर्म एंड कंडीशन समझने के लिए आपको यहाँ पे ये समझना होगा कि आपके जो vi SIM है उस सिम को कम से कम तीन महीने पुराना होना चाहिए। मतलब यदि आपने सिम अभी न्यू खरीदा है तो आप अपने बैलेंस को अपने अदर सिम में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं। उसके बाद यदि आपके पास तीन महीना पुराना सिम है तभी आप उस बैलेंस को अपने अदर सिम में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मतलब अदर अदर सिम का मतलब ये है कि अपने दूसरे Vodafone या idea सिम में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे जानने के लिए सबसे पहली चीज़ यहाँ पे मस्ट है कि आपका जो Vodafone का सिम है या idea सिम है वो तीन महीना ओल्ड होना चाहिए, मतलब न्यू सिम नहीं होना चाहिए। यदि आपका ओल्ड सिम है तो आप तीन महीने के बाद उसको तीन महीने के बाद ही आप वहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और यदि आपका ओल्ड सिम है तो आप तुरंत इंस्टेंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ट्रांसफ़र करने के पहले मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, यहाँ पे जो ट्रांजैक्शन चार्ज है उसको भी आपको समझ लेना है। यहाँ पे आप ट्रांजैक्शन चार्ज क्या है, यहाँ पे ट्रांजैक्शन चार्ज ये है कि आप यहाँ ट्रांसफ़र कर सकते हैं पाँच रुपये से लेके पचास रुपये तक। मतलब पहले क्या था, एक दिन के अंदर पच्चीस रुपये था, लेकिन अभी यहाँ पे कर दिया गया है पाँच रुपये से लेके पचास रुपये तक। मतलब पाँच रुपये से लेके आप पचास रुपये तक अपना ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी भी Vodafone या idea सिम में, अपने idea सिम या Vodafone से। अब क्या करना है आपको, वहाँ पे ये आप बात को समझ लिए, समझने के बाद अब आपको यहाँ पे ध्यान में ये रखना है कि आपके पास कम से कम पाँच रुपए से ऊपर, कम से कम पाँच रुपए समथिंग, कम से कम आपके पास दस रुपए से ऊपर आपके जो Vodafone सिम है उसमें बैलेंस होना चाहिए। क्योंकि यहाँ पे सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात यह है कि यहाँ पे ट्रांसफ़र करने के लिए आपको लगेगा दस परसेंट का चार्ज, दस परसेंट का चार्ज देना होगा कंपनी को। यदि आपके पास समझिए सौ रुपये आपके सिम में पड़े हुए हैं और आप उसको चाहते हैं कि हम दूसरे सिम में, मतलब दूसरे टेलीकॉम, जैसे सपोज that आपके पास Vodafone में सिम में बैलेंस पड़े हुए हैं और आप चाहते हैं कि मैं अपने idea वाले सिम में Balance Transfer कर लूं, तो आपको वहां पे सौ रुपये में से दस रुपये कंपनी काट लेगी और आप वहां पे नब्बे रुपये ट्रांसफ़र कर पाएंगे। ये बात को आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसके बाद अब आपको करना है सिंपल सा सिस्टम। चलते हैं अपने उस ट्रिक से जिससे आपको यहाँ पर ट्रांसफ़र करने का मैं सिस्टम बताऊंगा। तो आपको ये बात को बहुत ज़्यादा ध्यान रख लेना है जो जो मैंने आपको बताई है। फ्रेंड्स, उससे पहले मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ। यहाँ पे we app में जैसे आप ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन देख लेना है कि आपको यहाँ पे कोई ऑप्शन शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले हम ये ऑप्शन आपको दिखा देते हैं, उसके बाद फिर हम आपको बताएंगे कैसे आपका जो बैलेंस है वो आपके दूसरे वॉलेट में ट्रांसफ़र होगा। मतलब कि आप जो सिम में आपका बैलेंस है वो आप कैसे अपने दूसरे सिम में ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो उससे यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे देखिए कोई भी ऑप्शन आपको यहाँ पे तो नहीं दिख रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको बहुत से ऑप्शन हैं, लेकिन यहाँ पे कोई भी ऑप्शन आपको शो नहीं हो रहा है। जैसे आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, आपको यहाँ पे कोई भी ऑप्शन शो नहीं हो रहा है जिसे आप यहाँ पे ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन शो नहीं हो रहा है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे ये बात समझ में आ गई कि यहाँ पे ऐप्स के अंदर तो कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है कि जिससे आप अपना Talktime Balance Transfer कर सकते हो। लेकिन आपको ट्रांसफ़र करने के लिए क्या चाहिए, कैसे ट्रांसफ़र होगा, इसके लिए हम चलते हैं अपने डायलर डायल और उसके बाद यहाँ पे हम डायल करते हैं। यहाँ पे मैं आ गया हूँ डायलर सिस्टम इस सेक्शन के अंदर। अब यहाँ पे मुझे डायल करना होगा। डायल करके मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कि अब आपको कैसे यहाँ पे पूरा सिस्टम लाइव प्रूफ आपको करके दिखाता हूँ। तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा आज की डेट में और अच्छे से समझ लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे जो कोड है उस कोड को मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे जो मैं ट्रिक है इस ट्रिक को आपको बता रहा हूँ, तो यहाँ पे आपको अच्छे से समझ लेना है। और अगर यदि नहीं समझ में आएगा तो कोई दिक्कत की बात नहीं, आपको एक नेक्स्ट वीडियो में लेके आ जाऊँगा। उस नेक्स्ट वीडियो के अंदर दूसरी ट्रिक भी बता दूंगा। कम से कम इस वार्ड इस टाइप की वीडियो में मैं कम से कम तीन पार्ट में वीडियो बनाऊंगा। ये पहला पार्ट है, फिर दूसरा पार्ट है, फिर तीसरा पार्ट है। तीन पार्ट वीडियो बनेगी और तीन आपको ट्रिक लेके आऊँगा जिसके अंतर्गत आप यहाँ पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ट्रांसफ़र करने के लिए सबसे पहले आपको डालना है 191 हैश कोड डाल के अब आपको यहाँ पे डायल करना है डायरेक्ट अपने idea वाले सिम से। जैसे आप डायल करेंगे, डायल करने के बाद यहाँ पे यूएसडी कोड रनिंग लेगा और रनिंग लेने के बाद अब आपको यहाँ पे इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। आने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फिर से आप समझा देता हूँ। आपको one nine one one nine one dial करना है, एक सौ इक्यानवे हैश करना है। उसके बाद फिर आपको डायल करना है अपने idea या Vodafone से सिम से, और आपको यहाँ पे थोड़ा लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने में आपको यहाँ पे इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। आने के बाद अब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा टॉक टाइम ट्रांसफ़र का। देखिए दूसरे नंबर पे आपको यहाँ मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे डायल कर देना है टू टू डायल करना है। डायल करके सेंड पे सेक्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे आ जाएंगे और आने के बाद आपको यहाँ पे एक इंटरफेस मिल रहा है जिसमें आपको दिखा होगा, यहाँ पे लिखा है कि इंटर the ten digit party, ठीक है। यहाँ पे आपको लिखा है idea prepaid UP east only, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या लिखा है कि आप idea प्रीपेड यहाँ पे इस तरीके से लिखा है, तो आप यहाँ पे कोई दिक्कत की बात नहीं, आप यहाँ अपना Vodafone नंबर या idea नंबर, जो दोनों नंबर आपको डालना है डाल के आप यहाँ जैसे सेंड करेंगे तो आपका इंस्टेंट आपका जो बैलेंस है वो आपके दूसरे जिस नंबर पे आप सेंड कर रहे हैं उसमें पहुँच जाएगा। बस आपको ध्यान ये रखना है कि आपका जो सिम हो वो थ्री मंथ आपका ओल्ड हो, नहीं तो आप ट्रांसफ़र करते रह जाएंगे और आपका ट्रांसफ़र नहीं होगा। दूसरी कंडीशन आपको ये है कि आपको बैलेंस उसमें होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे दस परसेंट चार्ज कट रहा है, उसके वजह से भी आपका Balance Transfer नहीं होगा, ठीक है। और तीसरी कंडीशन जो सबसे महत्वपूर्ण कंडीशन है वो ये है, यदि आपके इस कोड को अप्लाई करेंगे और नहीं होता है तो कोई दिक्कत नहीं, वो हो सकता है कि आपके उस सर्वे पे या आपके उस एरिया में यह कोड अप्लाई ना हो रहा हो, ठीक है, तो हो सकता है ऐसा भी दिक्कत आती है, तो आपको कोई दिक्कत की बात नहीं। इसका सेकंड पार्ट वीडियो आप जरूर देख लीजिएगा, जैसे अपलोड हो जाएगा तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। वैसे मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये ट्रिक बहुत ही पसंद आई होगी और बिल्कुल आपका ट्राई करेंगे तो हंड्रेड परसेंट वर्किंग भी रहेगी, क्योंकि मैं खुद इसको ट्राई करके देखा हूं। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। इसी तरह लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए मेरे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिए, जहां पे आपको लेटेस्ट सबसे पहले मिल जाता है। Okay bye, thanks for watching, nice talk you.